नमस्कार फ्रेंड्स पेसल साइल केर जैनल में आपका स्वागत है आज रजनीस अपने मामा जी के साथ मेट्रो वोक में गूमने आया है और किस परकार से मेट्रो वोक का आनद उठा रहा है तो फ्रेंड्स में ये कहना चाओंगी कि आप जहां कहीं भी गूमने जाते हो तो अपने इस बच्चे को भी साथ लेके जाएं और जो भी बच्चे के खेलने से देखने से सम्मंदित चीज़े हैं वो इन बच्चों को जरूर दिखाएं ये देखो यहां रजनीस गोड़े पर बैठा है और होर्स राइडिंग की इसकी इच्चा हुई तो इसके पापा जी इसको साथ लेके और होर्स राइडिंग करवा रहे हैं तो फ्रेंड्स से इनकी जो भी इच्चा है वो आप पूरी कीजिए कोशिस कीजिए कि ये सीखे भी और इंजोई भी करें तो ये किड्स ट्रेन है तो इसमें रजनीस नहीं बैठ रहा था बैबीत हो रहा था प्रन्तो इसके मामा जे ने स्पोर्ट किया कि अगर नहीं बैठेगा तो भै कैसे निकलेगा और तेरे को दीदी के साथ बैठा देंगे तो ये देखो रजनीसा राम से बैठा इंजोई कर रहा है तो फ्रेंट्स इस परकार बच्चे का भै निकालना भी बहुत जुरूरी है अगर बच्चा अकेला नहीं बैठ रहा है तो इसके अच्छा ओई क्में बोल पे जंप करूँ फुल बैठे कर रहे थे तो उसको देख के इसके भी इच्छा ओई तो इसके मामा जी और पापा जी इसको करवानी की कोशिष कर रहे हैं तो इससे बच्चे में क्या है कि खुशी की भावना भी आती है और बच्चा ये मैसूस नहीं करता कि ये चीज़ेरे से वो नहीं पा रही है अगर नहीं हो पा रही है तो वो कोशिश जरूर करेगा एक बार उसको अपने करवाएंगे दूसरी बार अगर जाएंगे तो वो पुद इस चीज़ को देखे कोशिश करेगा कि मैं ये करूँ ये देखो यहां पे साइक्लिंग करवा रहे हैं ये देखो फ्रेंड से यहां पे कुछ बच्चे स्केर्टिंग कर रहे थे तो रोजनीश की भी इच्छ हुई कि मामा जी ये क्या है तो इसके मामा जी ने बताया कि बिटा ये बच्चे स्केर्टिंग कर रहे है तो इसके मामा जी ने इसको सुच पहना के और स्केर्टिंग करवाने की कोशिश की ताकि बच्चे के दिमाग तक ये मैसेज जाए कि स्केर्टिंग क्या होती है और कैसे होती है जब कभी इसके सामने स्केटिंग का शबत यू जोईद तो तुरंट से इसका दिमागी मैसेज करेगा कि स्केटिंग इस परकार से होती है तो इन चीजों का बच्चों को नौलेज करवाना बहुत जरूरी है ताकि बच्चे में ये कल को हीन वाउना भी नहीं हो कि मेरी कोई चीज़ का पता नहीं है और इन बच्चों का सबत बंधार बढ़ाना बहुत जरूरी है तो फ्रेंड्स इस परकार रजनीस के मामा जी ने रजनीस को मेट्रोवक की सेयर करवाई और रजनीस बहुत एक खुश नजर आ रहा है तो फ्रेंड्स इस परकार जहां कहीं पे आप जाते हो तो बच्चे को इंजोई करवाएं और खुद भी इंजोई करें और इस प्रकार के जहां भी बच्चे हों तो फ्रेंट्स हमारी ये वीडियो ज्यादा से ज्यादा से ज्यादा सेयर करें और इन बच्चों की हेल्प करने की भी कोशिश करें और इस चैनल में जो भी मैं वीडियो बना रही हूं वो CP बच्चों के लिए काफी helpful है तो हमारी ये वीडियो आपको कैसी लगी अच्छी लगी हो तो like, share जरूर करना और subscribe जरूर करना धन्यवाद